This is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना 11 बजे हम मिलते हैं MPPSC के बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेकर। तो आज भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर मैं आ गया हूं, जिसका क्या नाम है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जिसका नाम है सीहोर विद्रोह। तो सीहोर रिवोल्ट के बारे में या सीहोर क्रांति के बारे में आज हम पढ़ेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अठारह सौ सत्तावन से कुछ साल पहले हुआ था और मध्य प्रदेश के इतिहास के पन्नों में एक सुनहरा जो है इवेंट हुआ है, एक सुनहरा जो है घटना घटी है, जिसको हम पढ़ने वाले हैं। इसमें काफी वीरता की कहानियां पढ़ेंगे। ये सारी चीजें आपको अच्छे से आएंगी, समझने भी आएंगी और एग्जाम में भी बहुत सारी पूछी जाती हैं। तो आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो किसके बारे में है, तो याद रखेंगे सीहोर रिवोल्ट के बारे में। तो हम लोग सीहोर विद्रोह, जिसको सीहोर क्रांति कहा जाता है, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सीहोर क्रांति के बारे में अगर हम बात करें तो भाई सीहोर क्रांति है क्या, तो सीहोर क्रांति को समझते हैं थोड़ा सा। अब देखिए, मध्य प्रदेश में जो आपका देखा जाए तो ये वाला जो क्षेत्र है इसमें क्या है, तो सीहोर है। तो जो सीहोर था पहले, हम ये जो बात होगी हमारी कब की होगी, तो सीहोर विद्रोह हुआ 1824 में। कब हुआ है, 1824 में। देखिए 1824 में सीहोर ही एक जिला हुआ करता था या एक रियासत हुआ करती थी, क्योंकि उस समय भोपाल जो था, भोपाल किसी भी तरीके से जिला नहीं था। भोपाल को तो जिला बाद में बनाया गया। 1956 में जब मध्य प्रदेश बना तब भी भोपाल को राजधानी तो बनाया गया, लेकिन भोपाल एक जिला नहीं हुआ करता था। ये एक अच्छी सी बात याद रख लीजिए। भोपाल जो बना है वो 1971 में जो है राजनांदगांव और भोपाल को बनाया गया, तो सबसे पहले जो है ये सीहोर के अंदर ही आता था। तो सीहोर के अंदर हम बात कर रहे हैं कि सीहोर के अंदर ये विद्रोह हुआ। तो सीहोर के अंदर क्या था, तो जब बताया जाता है कि 1818 में अंग्रेजों ने मराठाओं को हरा दिया तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में। अब जो जितनी भी विशाल शक्तियां थी, सबसे पहले आपका पलासी जीता, बक्सर जीता, बक्सर के बाद मैसूर पर कब्जा किया, कर्नाटक युद्ध जीता, फ्रांसीसियों को हराया, मैसूर को हराया, इस टीपू सुल्तान का नाम सुना है आपने, हैदर अली, इन सबको हराने के बाद मराठाओं को जब हरा दिया तो 1818 के बाद अंग्रेजों को क्या कहा जाने लगा, तो 18 से 18 के बाद इनको बोला जाता है पैरामाउंट पावर बन गए थे ये। पैरामाउंसी इन्होंने स्थापित कर ली थी। पैरामाउंसी का क्या मतलब होता है, जिनको किसी ऐस, ऐसा पैरामाउंसी कहा जाता है जो अनचैलेंजेबल पावर हो जाते हैं, अनचैलेंजेबल पावर बन गए थे। अनचैलेंजेबल पावर मतलब ऐसा शासन स्थापित हो गया, ऐसा शासन स्थापित हुआ जिसमें अगर हम बात करें कि ऐसा शासन था, ऐसा रूल था कि जिसको चुनौती नहीं दी जा सकती, जिनको चुनौती नहीं दी जा सकती है, ऐसा राज्य स्थापित हो गया था 1818 में। जब अंग्रेजों का राज्य यहाँ पर स्थापित हो गया, मराठाओं जो सबसे बड़ी शक्ति हुआ करते थे मुगलों के बाद, उनको भी जब हरा दिया इन्होंने, तो इनको जो है एक तरीके से पैरामाउंसी मिल गई, एक तरीके से क्या बन गए, तो अनचैलेंजेबल पावर बन गए, जिनको चुनौती नहीं दी जा सकती थी। तो फिर क्या हुआ, जो भी रियासतें थी वो क्या करती थी, अंग्रेजों के अधीन हो जाती थी, उनके साथ संधि कर लेती थी। तो सीहोर जो था, सीहोर के साथ भी एक संधि हुई थी। सीहोर में जो विद्रोह होगा उसके पीछे का कारण समझ रहे हैं हम। तो सीहोर में एक संधि होती है, जिस संधि को कौन ने किया था? तो आपको भोपाल पढ़ा है आपने, भोपाल का लेक्चर भी मैंने लिया है, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा भोपाल रियासत। तो उसमें मैंने बताया था भोपाल की जो पहली बेगम थी 1819 में ये बेगम बनी थी, 1837 तक ये बेगम बनी रही थी, जिनका नाम क्या था? कुदसिया बेगम, जिनको गौहर बेगम भी कहा जाता है। कब बनी है? 1819 से 1837। लेकिन जो इनके पति थे जिनका नाम क्या था? नजर मोहम्मद खान, ये इससे पहले नवाब हुआ करते थे। तो नजर मोहम्मद खान के पास गद्दी आई थी 1814 में और 1818 तक नजर मोहम्मद खान भोपाल के नवाब थे। तो जब भोपाल के नवाब थे तो पूरा का पूरा सीहोर रियासत में आता था। तो अंग्रेजों ने इनके साथ एक संधि करी थी जिसको कहा जाता है सीहोर की संधि। तो सीहोर की संधि किसने करी है? तो अंग्रेजों ने करी है। और अंग्रेजों की संधि को जो है स्वीकार कर लिया किसने? भोपाल के नवाब नजर मोहम्मद खान ने। तो पूरा का पूरा जो ये क्षेत्र था सीहोर का, जिसके अंदर भोपाल भी आता था, भोपाल जिला तो बाद में बना, लेकिन भोपाल सीहोर रियासत का ही भाग था। तो नजर मोहम्मद खान ने कौन सी संधि कर ली? सीहोर की संधि कर ली, जिसको बोला जाएगा ट्रीटी ऑफ सीहोर। तो ये बात समझ में आ गई आपको कि भाई ट्रीटी ऑफ सीहोर किससे हुई है? नजर मोहम्मद खान और अंग्रेजों से हुई। और अंग्रेजों ने अपना, ब्रिटिशर्स ने अपना एक एजेंट यहां पर सीहोर पर देखरेख के लिए बिठा दिया कि भाई हमारी संधि को माना भी जा रहा है कि नहीं, कहीं इसका उल्लंघन तो नहीं हो रहा है, यहाँ के जो भी राजस्व अधिकार हैं वो कहीं ये राजा महाराजा तो नहीं ले ले रहे हैं, जो हमसे वादा किया गया है वो वादा वायदे निभाए भी जा रहे हैं कि नहीं। तो इन सारी चीजों की पड़ताल के लिए अंग्रेजों ने इस क्षेत्र पर अपना एक एजेंट बिठाया हुआ था। उस एजेंट का नाम क्या था? तो मेडॉक था। उस एजेंट का नाम ध्यान से याद रख लीजिए, सीहोर के ऊपर जो एजेंट बिठाया हुआ है वो कौन है? मेडॉक है। ये एजेंट है जो सारी खबरें जो है यहाँ की कि सीहोर के अंदर जो अपनी छावनी बना ली है, मतलब सीहोर तो एक छावनी बन गया है, अब सीहोर को छावनी भी बना दिया गया है, और यहाँ की सारी खबरें अंग्रेजों तक कौन पहुंचाता था? तो मेडॉक पहुंचाता था। तो भोपाल के अंदर समझ में आ रहा है आपको, भोपाल के नवाब ने कौन सी संधि कर ली? सीहोर की संधि कर ली। तो इस पूरे क्षेत्र का जो राजस्व अधिकार है, यहाँ जो अफीम उगेगी, ये पूरा का पूरा जो है वो नजर मोहम्मद खान ने इस पर स्वीकार्यता दे दी है कि जो अंग्रेज बोलेंगे हम वो करेंगे, क्योंकि हमने तो उनसे संधि कर ली है। तो इसी सीहोर के पास एक रियासत थी, इस सीहोर के पास एक डिस्ट्रिक्ट आज भी पड़ता है जिसका नाम है राजगढ़। हमारी कहानी वहीं से जुड़ी हुई है। तो आज का जो हमारा इतिहास के पन्ने में हम जो देख रहे हैं और पेपर में जहां से पूछा जाता है उसका इतिहास इससे काफी जुड़ा हुआ है। तो थोड़ा सा समझ में आया होगा 1818 में अंग्रेजों की क्या हुई, पैरामाउंसी स्थापित हुई, वो जो है उनको चुनौती नहीं दी जा सकती थी, एक मजबूत शक्ति बनकर उभरे। और उसके बाद जो है भोपाल के जो नवाब थे नजर मोहम्मद खान, इन्हीं की बेगम जो है कुदसिया बेगम भारत भोपाल की पहली बेगम बनी थी। क्योंकि बताया जाता है, बताया जाता है कि जब ये अब्दुल्लागंज जो इस्लाम नगर के आसपास ये शिकार खेलने गए थे और शिकार खेलने के समय इनका जो एक छोटा सा बच्चा था, इनके यहाँ जो बताया जाता है कुदसिया बेगम का कोई भतीजा था, जिसने नजर मोहम्मद खान की बंदूक से ही नजर मोहम्मद खान को ही जो है गोली मार दी थी, मतलब गलती से गोली चल गई थी जिसमें नजर मोहम्मद खान की मृत्यु हो गई। तो उसके बाद भोपाल की बेगम बनना पड़ा कुदसिया बेगम को। लेकिन उससे पहले जाते जाते उन्होंने एक संधि कर ली थी जिसको कहा जाता है सीहोर की संधि। और सीहोर की संधि से यहाँ पर जितना भी क्षेत्र था सीहोर का, इसकी अधीनता हो गई थी। और अंग्रेजों ने यहाँ की देखरेख के लिए किसको बिठाया था, तो मेडॉक को अपना एजेंट के तौर पर बिठाया था कि सीहोर छावनी का कार्य कैसा चल रहा है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, तो सीहोर के पास ही यहां पर आपका क्या है, तो राजगढ़ है। कौन सी जगह है यहाँ? राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट आता है। और राजगढ़ डिस्ट्रिक्ट में एक रियासत थी जिस रियासत का नाम क्या था, तो नरसिंहगढ़ था। हम बात कर रहे हैं किसकी, नरसिंहगढ़ की। नरसिंहपुर मध्य प्रदेश का एक जिला है और नरसिंहगढ़ कहाँ आता है, तो राजगढ़ में आता है। राजगढ़ मध्य प्रदेश से ही लगा हुआ, भोपाल डिवीजन के अंदर पांच जिले पड़ेंगे आप, कौन कौन से, तो राजगढ़, भोपाल, इसके अलावा रायसेन, विदिशा, ये जो है ये सब इसी के अंदर आ जाते हैं। तो रायसेन, विदिशा, भोपाल, सीहोर और राजगढ़, ये पांच जिले आपके भोपाल डिवीजन में है। तो राजगढ़ के अंदर एक रियासत है, कौन सी रियासत, तो वो है नरसिंहगढ़। और नरसिंहगढ़ में उस समय जो शासन चल रहा था, एक युवराज थे वहां के, जिनका नाम क्या था, कुंवर चैन सिंह। कुंवर चैन सिंह यहाँ के उमट परमार वंश के ये राजा बताए जाते थे जो यहाँ पर शासन कर रहे थे। तो इनसे भी ऐसा रखा गया कि भाई आप भी जो है अंग्रेजों की संधि स्वीकार कर लो। तो इन्होंने कहा हम भोपाल के नवाब की तरह अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे। किसने? कुंवर चैन सिंह ने। समझिए ध्यान से, सीहोर पे जो है यहाँ पर जो भाग है ये नीचे वाला ये है सीहोर, और सीहोर की संधि हो चुकी है किसके साथ, तो आपका नजर मोहम्मद खान के साथ। यहाँ पर एक एजेंट बैठ चुका है जिसका नाम है मेडॉक। तो मेडॉक पूरी की पूरी जो है यहाँ की खबरें अंग्रेजों तक पहुंचाता था और साथ में जो नरसिंहगढ़ रियासत है इसके ऊपर भी कब्जा करना चाहता था। क्यों? क्योंकि यहाँ होती थी अफीम, तो अफीम पर पूरा अधिकार चाहते थे अंग्रेज, क्योंकि वो चीन में भी जाती थी तो उनका बहुत ज्यादा व्यापारिक फायदा होता था अफीम से। तो अंग्रेज चाहते थे कि ये पूरा का क्षेत्र हमारे अधीन हो जाए, तो किसके ऊपर दबाव बनाते होंगे, कुंवर चैन सिंह। लेकिन कुंवर चैन सिंह ने कहा कि हम भोपाल के नवाब की तरह आपकी गुलामी नहीं स्वीकार करेंगे और हम आपके साथ कोई भी संधि नहीं रखेंगे। तो कुंवर चैन सिंह की जासूसी करवाता था कौन, मेडॉक। मेडॉक जो है वो कुंवर चैन सिंह की जासूसी करवाता था। ये उमट परमार वंश के शासक थे जो बताया जाता है कि 24 वर्ष में ही शहीद हो गए। 24 वर्ष में, 1824 में जो विद्रोह हुआ है, इसी को हम सीहोर विद्रोह कहा जाता है। सिर्फ 24 साल की आयु में ये अंग्रेजों से लोहा ले लिया था इन्होंने। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले मध्य प्रदेश के इतिहास के पन्नों में कुंवर चैन सिंह ने अपना नाम दर्ज करवा लिया है। बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई हैं, ध्यान से सुनेंगे तो समझने आ रहा है आपको। कुंवर चैन सिंह ने मना कर दिया कि भाई हम आपकी अधीनता स्वीकार नहीं करने वाले, हम जो है भोपाल के नवाब की तरह आपकी गुलामी भी नहीं करेंगे। तो क्या किया, कुंवर चैन सिंह के दो व्यक्ति थे इन्हीं के दरबार में। तो इनके जो दो व्यक्ति थे इनमें एक था रूपराम बोहरा, रूपराम बोहरा। रूपराम बोहरा क्या था? तो मंत्री था, और इनका एक दीवान भी था जिसका नाम था आनंद बख्शी। तो आनंद बख्शी और रूपराम बोहरा क्या करते थे? कुंवर चैन सिंह की जासूसी करते थे और सारी खबरें कहां तक पहुंचा देते थे? मेडॉक तक सारी खबरें पहुंच जाती थी। तो मेडॉक को सारी खबरें मिल रही थी, भाई कुंवर चैन सिंह का व्यापार कैसा चल रहा है, कुंवर चैन सिंह का राज्य विस्तार कैसा चल रहा है। अब बताया जाता है कि कुंवर चैन सिंह जो थे, इतनी कम आयु में भी इनके यहाँ जासूसी विभाग हुआ करता था और इनको पता चल गया कि इनकी जासूसी कौन कर रहे हैं, कौन जो है यहाँ पे एक तरीके से जो है इन्हीं को विद्रोह कर रहे हैं, गद्दार कौन है। तो ये दोनों, तो इन दोनों को जो है मरवा दिया था किसने? कुंवर चैन सिंह ने गले कटवा दिए थे रूपराम बोहरा और आनंद बख्शी को, क्योंकि ये गद्दारी कर रहे थे किसके साथ? नरसिंहगढ़ रियासत के साथ। अब ये बात आप बताइए, क्या ये बात मेडॉक को पसंद आएगी कि उसकी जो जासूसी या उसकी खबरें जो कुंवर चैन सिंह तक सारी आ रही हैं वो बंद हो जाए? तो मेडॉक ने यहां पर रिएक्शन किया और इनको एक खबर भिजवाई, किसको? कुंवर चैन सिंह को, कि आपके ऊपर हत्या का जो है मामला चलेगा क्योंकि आपने अपने मंत्री रूपराम बोहरा और आनंद बख्शी, दीवान आनंद बख्शी को मरवा दिया, क्योंकि ये दोनों तो क्या थे, सारी खबरें पहुंचा देते थे। तो इससे जो है काफी दिक्कत होने लगी मेडॉक को। तो मेडॉक ने कहा कि आपके ऊपर हत्या का मामला चलेगा, हमसे आपको आकर मिलना पड़ेगा। तो इन कुंवर चैन सिंह और किसके बीच में, मेडॉक के बीच में एक मीटिंग हुई। इस मीटिंग को कहा जाता है कहां पर हुई थी, तो भोपाल के पास एक जगह है जिसका नाम है बेरसिया। वहां पर जो है कुंवर चैन सिंह गए किससे मिलने, तो आपका मेडॉक से मिलने गए, क्योंकि हत्या का मामले की बात हो रही थी। और वहां पर कुंवर चैन सिंह के सामने तीन शर्तें रखी मेडॉक ने। मेडॉक ने कितनी शर्तें रखी? तीन शर्तें रखी। मेडॉक जो है वो तीन शर्तें रखता है। पहला ये था कि वो नरसिंहगढ़ छोड़ दे। किसको कहा गया? तो कुंवर चैन सिंह को इन्होंने ये प्रस्ताव दिया, आप नरसिंहगढ़ छोड़कर दूसरी जगह चले जाइए, नरसिंहगढ़ हमारे पास आ जाएगा, अब से नरसिंहगढ़ राज्य ब्रिटिश शासन के अधीन हो जाएगा, ऐसा उन्होंने कहा। और तीसरा, अब नरसिंहगढ़ में अफीम खरीदने का अधिकार सिर्फ अंग्रेजों के पास होगा। ये तीन शर्तें किसने रखी? मेडॉक ने। किसके सामने रखी? कुंवर चैन सिंह के सामने। पहली शर्त, नरसिंहगढ़ छोड़ दीजिए, नरसिंहगढ़ अंग्रेजों का, और नरसिंहगढ़ में जितनी अफीम होगी उस पर पूरा खरीदने का अधिकार किसका, तो हो जाएगा किसका? अंग्रेजों का। ऐसी शर्त कौन रख रहा है? मेडॉक रख रहा है। अब ये शर्त स्वीकार करेंगे कुंवर चैन सिंह? बिल्कुल नहीं करेंगे। कुंवर चैन सिंह ने पहले भी स्वीकार नहीं किया था, बाद में भी पूरी तरह से इनको नकार दिया। और नकारने के बाद इनके बीच में एक युद्ध हुआ, जो लोटिया नदी है सीहोर में बहती है, और वहां पर जो एक विद्रोह हुआ उसको हम कहते हैं सीहोर का विद्रोह। तो इसके बाद सीहोर में विद्रोह हुआ है, जिसमें कौन ने जो है ये विद्रोह को लीड किया, तो कुंवर चैन सिंह ने। कुंवर चैन सिंह जो है अपने बताया जाता है कि एक छोटी सी सेना की टुकड़ी जिसमें 43 लोग हुआ करते थे, कई जगह 50 भी लिखा है, लेकिन 43 लोग लेकर जो है ये किससे भिड़ने चले गए? मेडॉक की सेना से। कहां पर युद्ध हुआ? सीहोर में हुआ। सीहोर के अंदर कौन सी जगह है? तो दशहरा, दशहरा बाग जो है, दशहरा बाग में ये युद्ध हुआ। कौन से गार्डन में? तो दशहरा गार्डन में हुआ। दशहरा गार्डन में कौन सा युद्ध हो रहा है? तो सीहोर का युद्ध हुआ जिसमें 43 लोग थे। किसके साथ? कुंवर चैन सिंह के साथ। और इस युद्ध में जो है बहुत लोहा दिया किसने? आपका कुंवर चैन सिंह ने। और कुंवर चैन सिंह इसी युद्ध में कब शहीद हो गए? तो 24 जुलाई 1824 को कुंवर चैन सिंह यहां पर शहीद हो गए। किस जगह पर? दशहरा मैदान। कहां पे पड़ता है? तो दशहरा गार्डन सीहोर में पड़ता है, जहां पर कुंवर चैन सिंह और किसके बीच में युद्ध हुआ था? मेडॉक के बीच में युद्ध हुआ था, क्योंकि शर्तें जो है स्वीकार नहीं करी थी और युद्ध को स्वीकार किया था। तो 24 साल के ऐसे युवराज, ऐसे जो है व्यक्तित्व जिन्होंने मध्य प्रदेश का जो बोला जाए कि इतिहास काफी गौरवशाली कर दिया कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले इन्होंने जो है ये जो है अंग्रेजों को ये खबर पहुंचा दी कि हम आपकी स्वाधीनता स्वीकार नहीं करेंगे, हम अधीन नहीं होंगे, हम आपसे लड़ेंगे, लेकिन हम आपकी कायरों की तरह आपसे जो है कोई भी तरह से गुलामी नहीं करेंगे। तो ये कुंवर चैन सिंह का साफ सुथरा मैसेज था किसको? मेडॉक को। और युद्ध लड़ा 24 जुलाई 1824 को इन ये शहीद हो गए हैं कुंवर चैन सिंह। इसके पास से कौन सी नदी बहती है? तो लोटिया नदी बहती है। ये लोटिया जो रिवर है इसके किनारे ये युद्ध लड़ा गया था और कुंवर चैन सिंह यहाँ पर शहीद हो गए थे। तो 24 जुलाई जो है बहुत खास दिवस है। और यहाँ पर देखिए ये 24 जुलाई को बताया जाता है कि इनके सेना में जो है दो इनके जो बॉडीगार्ड थे, जो सैनिक थे, उनका नाम था हिम्मत खान और बहादुर खान। कुंवर चैन सिंह क्या थे? कुंवर चैन सिंह जो थे वो हिंदू थे, लेकिन इनके जो बॉडीगार्ड हैं, इनकी सेना में जो थे हिम्मत सिंह और बहादुर खान जो थे, हिम्मत खान और बहादुर खान, ये मुस्लिम थे। तो इस कारण जो है 24 जुलाई को, 24 जुलाई को क्या मनाया जाता है? तो 24 जुलाई को कौमी एकता दिवस मनाया जाता है। कौमी एकता दिवस, कौमी एकता दिवस क्यों? क्योंकि हिंदू मुस्लिम जो है एकता का जो है एक तरीके से दिखाता है कि अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुस्लिम साथ में मिलकर लड़ रहे हैं, क्योंकि कुंवर चैन सिंह हिंदू और उनके दोनों सेनापति जो थे हिम्मत खान और बहादुर खान थे। इनकी जो एक समाधि बनी हुई है कहां पर? सीहोर के दशहरा बाग में, उसमें इन दोनों का नाम भी लिखा हुआ है। यहाँ पर ये आप देखेंगे तो शहीद कुंवर चैन सिंह स्मारक है 1824 में। इसमें बताया जाता है कि 24 जुलाई को इनकी पुण्यतिथि, जिसको क्या बोलते हैं, तो कौमी एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, जिन्होंने मध्य भारत में ब्रिटिश हुकूमत के विरुद्ध बगावत की थी और इसको ही सीहोर की क्रांति या सीहोर का विद्रोह कहा जाता है। जो बताया जाए तो आपका अठारह सौ सत्तावन से, अठारह सौ सत्तावन से पहले ही हो गई है, 1824 में हो गई है। तो आप समझ पा रहे हैं लगभग 33-34 साल पहले मध्य प्रदेश के अंदर अंग्रेजों को लोहा दिया था किसने? कुंवर चैन सिंह ने। और उन्हीं की जो मृत्यु हुई 24 जुलाई को जब शहीद हुए तो उसी को कौमी एकता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। और उनकी एक समाधि कहाँ है? तो एक समाधि उनकी दशहरा बाग लोटिया नदी के किनारे जो दशहरा मैदान है, दशहरा बाग है, वहां पर है। दूसरी समाधि भी है उनकी, और दूसरी समाधि कहाँ है? तो छार बाग नरसिंहगढ़ में, नरसिंहगढ़ में भी एक समाधि है और एक सीहोर के लोटिया नदी के किनारे दशहरा मैदान में या दशहरा बाग में भी है। तो ये चीज समझ में आ रही होगी। इनके साथ साथ जो है इनका जो हमने बात करी थी हिम्मत खान और बहादुर खान, इनकी के भी नाम लिखे हुए हैं इनकी समाधि के ऊपर, जिसको हम कौमी एकता दिवस के रूप में भी जानते हैं और देखते हैं कि कैसे एकतापूर्ण ये लोग लड़ते थे। तो एक समाधि कौन सी है? तो दशहरा बाग में है, दशहरा बाग में एक समाधि। और दूसरी समाधि कहाँ है? तो एक दूसरी समाधि है नरसिंहगढ़ में, जिसको बोलते हैं छार बाग। ये किसकी समाधि है? तो ये समाधि भी जो है कुंवर चैन सिंह की है। तो कुंवर चैन सिंह की समाधि याद रख लेंगे, दो समाधियां हैं, एक कहां पर? तो दशहरा बाग में, दशहरा बाग सीहोर में लोटिया नदी के किनारे, और दूसरी समाधि नरसिंहगढ़ में है छार बाग में। इसके अलावा इनकी जो पत्नी थी कुंवरानी, उन्होंने भी एक मंदिर बनवाया था नरसिंहगढ़ में। ये मंदिर पूछा जा सकता है, कुंवरानी का मंदिर कहा जाता है, कहां बनवाया है? तो नरसिंहगढ़ में इन्होंने एक मंदिर बनवाया जिसका नाम क्या है? नरसिंहगढ़ में इस मंदिर का नाम है कुंवरानी का मंदिर। तो ये जो है कुंवर चैन सिंह के नाम पर जो है ये कुंवरानी का मंदिर कहलाता है। तो कुंवर चैन सिंह जो है बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्तित्व रहे और 34 साल पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले मध्य प्रदेश के इतिहास में इन्होंने क्रांति करी, जिसको सीहोर क्रांति या सीहोर विद्रोह के नाम से जाना जाता है, जिसमें 24 जुलाई 1824 को कौन शहीद हो गया? तो कुंवर चैन सिंह शहीद हो गए। इनको सीहोर का मंगल पांडे भी कहा जाता है। और 2015 से मध्य प्रदेश सरकार ने एक व्यवस्था कर दी है, इनको सम्मान देने के लिए इनकी समाधि के ऊपर गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाता है। 2015 से इनके ऊपर क्या दिया जा रहा है? गार्ड ऑफ ऑनर दिया जा रहा है। और इनको क्या कहा जाता है? सीहोर का मंगल पांडे। तो आपके सिलेबस में दिया हुआ है ये कि भाई मध्य प्रदेश के आंदोलनों में हमने जैसे पढ़ा था पिछली क्लास में महाकौशल विद्रोह, आज की क्लास में हमने पढ़ लिया सीहोर का विद्रोह। तो सीहोर का विद्रोह के नायक कौन है? तो कुंवर चैन सिंह है। सिर्फ 24 साल की आयु में इन्होंने अंग्रेज एजेंट मेडॉक को लोहा जो है अपना जो है पराक्रम दिखाया और ये जो है सिर्फ अपने 43 सैनिक लेकर सीहोर के दशहरा बाग में चले गए और वहां पर वीरतापूर्ण इन्होंने लड़ाई करी, लेकिन बैरसिया की संधि नहीं करी। बैरसिया में जो उनके साथ तीन संधियां की गई थी उनको इन्होंने सिरे से नकार दिया कि नरसिंहगढ़ हम छोड़ेंगे नहीं, नरसिंहगढ़ जो है अंग्रेजों के अधीन नहीं होगा, और यहाँ पर हम किसी भी तरीके से अफीम जो उत्पादन होता था वो आपको अंग्रेजों को उसको खरीदने का अधिकार नहीं देंगे। और इसी के कारण युद्ध हुआ 1824 में, जिसमें कुंवर चैन सिंह शहीद हुए। 2015 से इनकी समाधि पर जो है सम्मान देने के लिए मध्य प्रदेश सरकार गार्ड ऑफ ऑनर देती है। इनको सीहोर का मंगल पांडे कहा जाता है या मालवा का मंगल पांडे कहा जाता है। तो होप ये चीज आपको समझ में आई होगी। तो क्या-क्या देख लिया हमने, एक बार देख लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहली बात हमने करी थी कहां से, तो हमने बात करी कि भाई सीहोर जो था एक रियासत हुआ करता था, भोपाल इसके अंदर था, भोपाल के जो नवाब हुआ करते थे। 1818 में क्या हुआ, तो अंग्रेजों की पैरामाउंसी स्थापित हुई और मराठाओं को हराने के बाद अंग्रेजों का दबदबा बढ़ने लगा, उनको चुनौती नहीं दी जा सकती थी, इस तरीके से शक्तिशाली बन गए थे। लेकिन उसी समय जो भोपाल के नवाब थे जिनका नाम था नजर मोहम्मद खान, जिनके बाद कुदसिया बेगम बनी थी, उन्होंने सीहोर की संधि कर ली। सीहोर की संधि के साथ साथ यह भी कह दिया कि भाई पूरा का पूरा अधिकार है। अंग्रेजों ने इस सारी जगहों पर जो छावनी स्थापित करी उसकी देखरेख के लिए किसको बिठाया, तो मेडॉक नाम के एक एजेंट को बिठाया जो सारी खबरें लेता था। और ये जो है किसके ऊपर जो है बोला जाए जासूसी करवा रहा था, कुंवर चैन सिंह को। और कुंवर चैन सिंह जो थे वो राजगढ़ रियासत के अंदर एक नरसिंहगढ़ रियासत थी, वहां के युवराज हुआ करते थे। तो इनकी जो है दो जासूस, इन्हीं के जो सेना के दो लोग थे या इन्हीं का मंत्री था रूपराम बोहरा और दीवान था आनंद बख्शी, ये सारी खबरें कुंवर चैन सिंह की किस तक पहुंचा रहे थे, मेडॉक की। इसकी खबर पता चल गई किसको, कुंवर चैन सिंह को। दोनों को मरवा दिया, जिससे कौन खुश नहीं हुआ, तो दोनों से खुश नहीं हुए थे मेडॉक। और मेडॉक ने इनको कहां बुलाया, बैरसिया में बुलवाया। बैरसिया में तीन शर्तें रखी, कौन सी, कि आप नरसिंहगढ़ छोड़ दीजिए, नरसिंहगढ़ पे पूरा अधिकार हमारा होगा और यहां पर जो अफीम का अधिकार है, जो अफीम खरीदने का अधिकार वो अंग्रेजों को मिल जाएगा। इसको स्वीकार नहीं किया। इसके विरुद्ध सीहोर में एक लड़ाई लड़ी गई लोटिया नदी के किनारे दशहरा बाग में, जिसमें 24 जुलाई 1824 को कौन शहीद हुए हैं, तो कुंवर चैन सिंह शहीद हुए। 43 लोग इनके साथ थे, कुंवर चैन सिंह मतलब और 42 लोग। और ये जो है लोटिया नदी के किनारे बताया जाता है। और इसमें जो है इसी 24 जुलाई को कौमी एकता दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसमें हिम्मत खान बहादुर खान शहीद हो गए थे। इनकी एक समाधि है जो दशहरा बाग में है, दूसरी समाधि कहाँ है तो नरसिंहगढ़ के छार बाग में है। इसके अलावा नरसिंहगढ़ में कुंवरानी का मंदिर भी है। और 2015 से मध्य प्रदेश सरकार जो है इनकी समाधि के ऊपर क्या दे रही है, तो गार्ड ऑफ ऑनर दे रही है। इनको सीहोर का मंगल पांडे कहा जाता है। तो होप ये चीज़ आपको समझ आई होगी। अगर आपको हमारी ये सीरीज़ अच्छी लग रही है, सारी चीज़ें समझने आती हैं, तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगता है तो लाइक भी कर दीजिए करिए, नहीं भी अच्छा लग रहा है तो अनलाइक करिए, लेकिन आप सजेशन ज़रूर दीजिए। जो भी आपको और चीज़ें लग रही हैं उनको हमें बिल्कुल इंक्लूड किया करिए, हमें बताया करिए कि क्या-क्या चीज़ें जो हैं आपको अच्छी लग रही हैं, या जो भी इंप्रूवमेंट या सजेशंस होंगे वो बिल्कुल रहेंगे। आपको जो भी टॉपिक्स लगते हैं MPPSC के वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और साथ ही साथ मैं एक और चीज़ बताऊंगा, हमारा टेलीग्राम ग्रुप है जिसमें इसकी पीडीएफ जो है अभी अपलोड हो जाएगी, तो आप वहां से भी चीजें ले सकते हैं। तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करके रखिए, उसमें सारी अपडेट्स आती रहती हैं, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो thank you very much for watching this, have a great day.